Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे इस तरह से एक कोटेड macroni. तो चलिए देख लेते हैं। तो ये मैंने कुछ सब्जियां काटी हैं जिसमें हरी मिर्च है एक, चार मीडियम साइज़ की प्याज है, एक छोटा गाजर है और एक कैप्सिकम है मीडियम साइज़ की। तो इन चारों को काट लिया है। ये मैंने 200 ग्राम macroni को कुछ थोड़ी सी हल्दी और नमक के साथ बॉईल कर लिया है। अब हम इसे मैरिनेट करेंगे। तो मैरिनेट करने के लिए हमें चाहिए होगा एग्स। तो मैं दो एग डाल रही हूँ, आप फोर एग तक डाल सकते हैं। दोनों एग डालने के बाद इसे हम हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। Friends, अगर आपके पास ब्लैक पेपर पाउडर हो तो आप ज़रूर डालिएगा, उससे टेस्ट बढ़ जाता है और इसमें पड़ता भी है। अभी फ़िलहाल मेरे पास अवेलेबल नहीं है। और एक बात, आपको मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग, सब कुछ आप अपने अकॉर्डिंग डालिएगा। अगर आप सब्जियां पसंद नहीं करते तो आप हटा सकते हैं बिल्कुल भी, या आप सब्जियों में बीन्स, मटर, जो भी सब्जी आपको पसंद है आप डाल सकते हैं। तो इसे मिला करके हम रख देंगे साइड में। ये बहुत टेस्टी रेसिपी बनती है। गैस ऑन करके इस पर पैन रख लिया है। पैन ऐसा दिख रहा है क्योंकि मैंने अभी जस्ट एक और macroni बनाई थी जो कि बिना मिर्च की थी और बिना एग की थी। तो अब बनाऊंगी मिर्च वाली और एग वाली। मेरे चैनल पे और भी macroni की रेसिपी है तो आप उससे भी जा कर के चेक करें। सब एक से एक बढ़कर है, बहुत टेस्टी बनी थी। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे ऑयल। मैं मस्टर्ड ऑयल ले रही हूँ फोर टेबल स्पून के करीब। आप जो ऑयल खाते हो आप वो ऑयल ले लेना। ऑयल को गर्म कर लेते हैं। गर्म होते ही सबसे पहले हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च। मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग लें। प्याज, प्याज आप घटा बढ़ा भी सकते हो। इन सभी को रेड होने तक फ्राई करेंगे। तो फ्राई कर लेते हैं। ये macroni ऐसी है ना कि जो एग लवर्स है और जो macroni लवर्स है उन दोनों के लिए ये सोने पे सुहागा वाली रेसिपी है। प्याज लाल हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारी सब्जियां, कैप्सिकम एंड गाजर। दोनों को ऐड करने के बाद आप सब्जियां में कुछ भी ले सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, या नहीं पसंद है तो हटा भी सकते हैं, सिर्फ एग में बना लीजिएगा। जाएगा नमक, जो कि स्वाद के अनुसार है। macroni में भी हमने नमक डाला था उबालते समय, तो इस बात का ध्यान रखते हुए हम नमक डालेंगे। अब इसमें जाएगा भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, जो कि बिल्कुल भी स्किप ना करें। ये है हाफ टी स्पून। इसे अच्छे से मिक्स करके इसे हम ढक देंगे दो से तीन मिनट के लिए। गैस को लो कर देंगे। सब्जियों में करंच बना रहना चाहिए, इसलिए इसे हम ढक देते हैं। दो मिनट हो चुके हैं। एक बार हम देख लेते हैं कि सब्जियों का क्या हाल है। तो देखिए सब्जियां तो पक चुकी है, क्रंच भी बना हुआ है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारी macroni, जो कि एक कोटेड है। बहुत टेस्टी रेसिपी है गाइस, बिलीव मी, एक बार ज़रूर बनाइएगा।
तो डाल देते हैं हम सारा एग कोटेड macroni. तो डालने के बाद इसे हम अच्छे से हल्के हाथों से सारे को मिक्स कर देंगे। और इसमें अब जाएगा एक टेबलस्पून के करीब विनीगर। या आपको थोड़ा खटास ज़्यादा पसंद है तो आप डेढ़ टेबल स्पून तक डाल लें। डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए जैसे ही ये गरम के कांटेक्ट में आया ना, इसमें वाइट वाइट ऊपर में बनने लग गया है। एग से कोटेड है macroni. मेरे मुंह में तो ये पानी इतने ज़ोर ज़ोर का आ रहा है। अब हम इसे ढक देंगे दो मिनट के लिए ताकि सब कुछ अच्छे से मिलजुल जाए, एग, मसाले, सब्जियां, macroni सब कुछ। अब हम इसे ओपन कर लेते हैं। दो मिनट हो चुके हैं। हमारी macroni हो गई है तैयार। अब हम इस पे टूट पड़ेंगे। तो अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। तो चलिए Friends, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care. और ज़रूर बताना कि आपको रेसिपी कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलें।